हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Vivek Mishra trading में। एस इन्वेस्टर, हम लोग जिस Company के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं Lloyds Steel Industries Limited है। आप लोगों को पता ही होगा आजकल इसकी ज़्यादा ही चर्चे हैं, बहुत तगड़ी तेज़ी से रैली बना रखी है Company ने। तो समझते हैं इसकी Company की कंडीशंस को, फाइनेंशियल कंडीशन को, और फिर चार्ट पे भी बात करेंगे कि कैसी Company है, सभी लोग जानना चाहते हैं ताकि बाद में ये इन्वेस्टमेंट कर पाएँ, क्योंकि अभी तो ऑलरेडी रैली बनी हुई है, तो अभी तो जो ऑलरेडी बन के चल रहे हैं वही लेके चलेंगे, पर प्रॉफिट बुकिंग पे क्या खरीदने लायक है वो सब कुछ हम लोग इस वीडियो में समझने वाले हैं। तो मेरे साथ वीडियो में बने रहिए। जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे भी हम लोग शेयर मार्केट से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट पोस्ट करते रहते हैं। जिन लोगों ने ऑलरेडी ज्वाइन कर रखा है उनका बहुत बहुत thank you. और ज्वाइन करने के साथ आप उसमें अपनी सर्विसेज भी और बढ़वा सकते हैं, वहाँ पे 150 पे करके, और अपने जो क्वेश्चंस हैं, डाउट्स हैं वो भी पूछ सकते हैं। वहाँ पे सब कुछ एक्सप्लेन कर रखा है, उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम के जाएंगे तो वहाँ से आपको पता लग जाएगा। और सेम चीज़ यूट्यूब पे भी है, तो यूट्यूब पे भी ज्वाइन करिए और कम्युनिटी बॉक्स में अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। किसी शेयर से रिलेटेड अगर आपको पर्सनल वीडियो बनवानी है तो वो भी आप वहाँ पे रिक्वेस्ट कर सकते हैं। चलिए समझते हैं LSIL को। तो यहाँ पे ट्रेस फिफ्टीन रुपीज़ फिफ्टी फाइव पैसे के अराउंड ट्रेड कर रही है। Non-Energy Minerals वही Steel की Company है। अर्निंग पर शेयर यहाँ पे अभी नेगेटिव में चल रही है। इसका ट्रेस प्राइस अर्निंग रेशियो देखेंगे आप तो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो रखा है, मतलब बहुत ज़्यादा यहाँ इस टाइम पे बढ़ रखा है। तो वही एक चीज़ आ जाती है। यहाँ पे मार्केट कैपिटल की बात करें तो thirteen point three zero one billion के अराउंड की आ जाती है। आपको दिखेगा ट्रेस कि वन ईयर में Company ने एक हज़ार पाँच सौ छत्तीस परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न प्रोवाइड कर दिया है। ये देखिए ऊपर जाए जा रही है, जाए जा रही है Company दो रुपये नब्बे पैसे से लगातार एक तरीके से कहेंगे कि प्रॉफिट बुकिंग भी रही है, पर अपवर्ड ज़्यादा मूव रहा है। तो समझना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि अगर रिस्क लेना है तो कितने पे लें कि संभल जाएं, उस टाइप से आप इसमें इन्वेस्टमेंट करने के लिए जा सकते हैं। क्योंकि देखिए ट्रेस यहाँ पे मान लेना चाहिए, अभी ऑलरेडी देखिए Company काफ़ी भाग चुकी है, ठीक है। ये एक चीज़, ये चीज़ क्लियर मैं यहाँ पे कर देता हूँ। बाकी फर्स्ट टाइम है तो हम इसका थोड़ा Profile भी डिस्कस करेंगे। Sector Non-Energy mineral से आ जाता है, Industry Steel की है, तो ये जो डिज़ाइन करती है, engineering करती है, manufacturing करती है, fabrication, supply, मतलब ऑल थिंग्स जो Steel से रिलेटेड है वो Company अपने सेगमेंट में रखती है। तो काफ़ी सारी चीज़ें आ जाती हैं। Company जो फाउंड की गई थी सितंबर 1994 में, हेडक्वार्टर इसका Mumbai India में आ जाता है। तो Steel का ही पूरा इनका बिजनेस है, कारोबार है मतलब, और अच्छा चल रहा है तभी आपको इसमें रैली दिख रही है। अभी जो सितंबर के नतीजे आए थे, क्योंकि मुझे याद है हम लोगों ने देखे थे जब डाटाज आ रहे थे कंपनियों के। तो यहाँ पे देखिएगा ट्रेस की मार्केट कैपिटल इसकी 1397 करोड़ की है, मतलब 1000 करोड़ इसने क्रॉस कर दिया है, अच्छी बात है। बुक वैल्यू Company की बात करें तो एक रुपये अट्ठाईस पैसे है, तो बहुत ज़्यादा ऊपर इस टाइम पे अब ट्रेड कर रही है। प्राइस अर्निंग रेशियो पहले ही खतरे के निशान पे ट्रेड कर रहा है, मतलब बढ़ रखा है। ऑल टाइम हाई की बात करें तो जो करंट प्राइस है वही ऑल टाइम हाई है, वही वन ईयर हाई भी है। फेस वैल्यू की बात करें Company की तो वन आ जाती है। रिटर्न ऑन एसेट जो है 0.32% का है। अब यहाँ पे देखिए ट्रेस पिछले 12 महीने का इसका काम देख लेते हैं, तो पिछले 12 महीने में बहुत बेकार रहा है। छप्पन परसेंट प्रॉफिट ग्रोथ में गिरावट, उनतालीस परसेंट से ज़्यादा सेल ग्रोथ में गिरावट। पर क्वार्टर वाइज नतीजे इसके बेहतर थे जून से सितंबर के, तो बस सारी चीज़ें लोग भूल के इसमें पहले तो बड़ी इन्वेस्टमेंट ही आई होगी, जाहिर सी बात है, बड़े फर्म्स ने, डीआईज ने इन्वेस्टमेंट किया होगा तभी ये शेयर इतना उठा। और उसके बाद क्योंकि अब तो रिटेल इन्वेस्टर के नज़रों में भी आ गया, जो इंडिविजुअल इन्वेस्टर है हमारी तक है तरह, उन लोगों ने देखा कि अरे Company भाग रही है, बस खरीदना शुरू कर दिया बिना किसी चिंता के, तो वो चीज़ आ जाती है। अब जो लोग प्रॉफिट में हैं वो तो अच्छी बात है, पर जो लोग बहुत हाई पे खरीदे हैं वो फंसने के चांसेस उनके बढ़ जाते हैं, क्योंकि देखिए ट्रेस Company है लगातार नहीं भाग सकती, ये भी एक टाइम पे डाउन आएगी और ऐसा ही होता है मार्केट में। तो करेक्शन जब आएगा तो ये भी, इसके भी चांसेस रहेंगे डिप पाने की, गिरावट के। तो अभी इसके प्रो कॉन्स समझ लेते हैं थोड़ा। देखिए डेप्ट रिड्यूस है, ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है, इसके डेप्टर डेज भी इंप्रूव हुए हैं, तो ये थोड़ी अच्छी चीज़ें हैं, पर कॉस्ट अभी भी बोरोइंग हाई है इसकी। रिटर्न ऑन इक्विटी बेकार रहा है, Company की सेल अच्छी नहीं रही है, रिपीटिंगली प्रॉफिट ये तो ठीक ठाक कौन सा है, मतलब कोई इतना दिक्कत वाला बात नहीं। ये देखिए बुक वैल्यू से जो 12.19 टाइम्स अप है, वो भी एक चिंता वाला विषय आ जाता है। अब यहाँ पे ट्रेस आपको और भी चीज़ें देखनी चाहिए, जैसे कि यहाँ पे आपको दिखेगा कि बहुत सारी Steel की कंपनियाँ हैं, Steel इसी में गोदावरी पावर है जिसको हमने हाल फिलहाल में ही डिस्कस किया था, और भी बहुत सारी हैं। अब आपको मैं इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स का थोड़ा बताना चाहूँगा। तो यहाँ पे ट्रेस बात करें तो आपको दिखेगा कि एकदम खतरनाक वाला ही, यहाँ पे देखिए आप 2018 से आप टू थाउ-, दिसंबर 2020 तक का डाटा देखिए। यहाँ पे आप सेल देखिए Company की ट्रेस कितना, मतलब आपको नंबर दिखेगा कितना बड़ा आता था, उनतालीस करोड़। उसके बाद अब देखिए बस चार करोड़, पाँच करोड़, सात करोड़। तो ये जो चीज़ है ये बहुत, और उस टाइम पे भी आप देखेंगे ना कहीं ना कहीं इसके Company के ये घाटे वाला ही काम करती रही है, भले ही सेल इसको बहुत बेहतरीन रही हो, ठीक है। यहाँ पे जून 2020 में ख़राब हुआ था, पर तब भी इसकी सेल बड़ी हो रही थी। पर अब देखेंगे आप तो यहाँ पे सेल इसकी एकदम खतरनाक, ऐसे लग रहा है जैसे Company ही आधी गायब हो गई हो, ठीक है। तो आपको इसके डाटाज में इस तरीके के नंबर दिख रहे हैं। फिर अभी जो सितंबर के नंबर आए थे वहाँ पे Company को लगभग दो करोड़ तक का मुनाफा हुआ था, जो कि एक अच्छी चीज़ निकल के आ जाती है, 1.95 करोड़ का।
और ऐसा आपको बहुत कम ही देखने को मिलेगा कि एक बार देखिए यहाँ पे दिखेगा जून 2019 में कि 1.5 मतलब एक लाख एक करोड़ पचास लाख का प्रॉफिट हुआ था। उसके बाद से ये प्रॉफिट इसका बढ़ा रहा है, तो इसकी वजह से लोगों ने थोड़ा देखा कि वो थोड़ा अच्छा कर रही है Company, बस वहाँ से फिर चीज़ें बदल जाती हैं Company के लिए। अब इसके डाटास की बात करें तो 2015 से हम लोगों को डाटा अवेलेबल है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि अभी भी जो चल रहा है इसका 12 महीने का करंट वाला, वहाँ पे अभी लास्ट वाला जो बीता वहाँ पे 50 लाख का प्रॉफिट, उससे थोड़ा ज़्यादा हो रहा है, तो इतना ही कर पा रही है Company, ठीक है। तो ये कुछ बहुत बड़े नंबर तो नहीं कहेंगे इसको और कम प्रॉफिट ही कहेंगे। बाकी इसकी बाकी चीज़ें देख लेते हैं, जैसे शेयर होल्डिंग पैटर्न्स देख लेते हैं। तो यहाँ पे आपको दिखेगा प्रमोटर्स के पास 53.14% की होल्डिंग्स है और पब्लिक के पास 46.53 की है। तो प्रमोटर्स के पास थोड़ी और बढ़े, डीआईएस के पास थोड़ी और बढ़े तो अच्छा रहेगा, क्योंकि पब्लिक के पास काफ़ी बड़ा हिस्सा इसका अभी भी इसमें आ जाता है। अब ट्रेड्स मैं आपको इसमें और भी एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, जैसे कि अभी हम लोग इसकी कंडीशंस पे बात कर लिए। अब इसके चार्ट में आपको देखिए एक चीज़ क्लियरली नज़र आएगी, जो कि मैंने अभी पिछले बहुत सारे चार्ट में आप लोगों को बताया कि वही चीज़ सेम हो रही है। जैसे कि आज मैंने कल भी मैंने बहुत सारी कंपनियों इसमें देखेंगे आप पुराने डाटास देखेंगे, ये सारे लेवल आप देख रहे हैं, ये ग्रीन रेड कैंडल जो दिख रही है कितनी छोटी छोटी है, पर यहाँ से देखिए आप उसके बाद से इन्वेस्टमेंट Company में कितनी ज़्यादा बढ़ गई है। आ, मतलब जाहिर सी बात है जिस दिन अपर सर्किट है उस दिन तो कुछ हो नहीं पाया है, क्योंकि उस दिन कोई खरीद या सेल नहीं कर पाया है। पर बाकी आप देखेंगे तो कितने बड़े बड़े कैंडल बन रहे हैं और इसी की वजह से इसमें इन्वेस्टमेंट थोक के आ रही है और ये शेयर काफ़ी ऊपर जा रहे हैं। और आपको पुराना डाटा दिखेगा कि उस उस टाइम पे कुछ इतना नहीं होता था क्योंकि वो सब छोटे छोटे थे। अभी जो ये इन्वेस्टमेंट का बार बढ़ा है ये काफ़ी बड़ा बना है और इसकी वजह से ये Company काफ़ी अच्छा कर रही है। तो जैसे कि सितंबर के नतीजे अच्छे थे ट्रेस, तो अगर हम लोग उसको देखें और पुराने डाटास को देखें तो ये कुछ अच्छे नंबर नहीं है, पर हाँ क्योंकि सितंबर में अच्छे आए हैं तो उसकी वजह से लोगों का व्यू है इसके ऊपर। जब भी इसमें प्रॉफिट बुकिंग आती है और डिप आती है तो आप भी खरीदने के लिए जा सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा आपको मैं 5000 तक का ही इन्वेस्टमेंट करने के लिए बोलूँगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा रिस्की नज़र आती है अभी भी। मार्केट कैपिटल 1000 के क्लोज ही है, तो कुछ ज़्यादा बड़ी मार्केट कैपिटल भी नहीं है, मैनिपुलेट किया जा सकता है प्राइस को और बड़ी इन्वेस्टमेंट करके, जैसा कि अभी दिख भी रहा है इसमें, ठीक है। लगातार मतलब आप समझ रहे हैं 1500 प्लस परसेंट का रिटर्न Company प्रोवाइड कर रही है, तो बहुत बड़ी बात आ जाती है। और ये तो ट्रेस अभी इसका देखा जाए तो सितंबर के अगर मिड से भी देखें हम लोग तो सितंबर के मिड से अभी दिसंबर ही चल रहा है और उसी में ही हम लोगों को थाउजेंड प्लस से ज़्यादा का रिटर्न मिल रहा है, तो ये बहुत बड़ी बात हो जाती है।
तो ये सारी चीज़ें आ जाती हैं यहाँ पे, जो कि थोड़ा चिंता वाली बात है। थाउजेंड नहीं, सेवन हंड्रेड परसेंट, फिर भी सेवन हंड्रेड परसेंट भी रिटर्न बहुत बड़ा होता है देखा जाए तो, वो भी दो तीन महीने के अंदर ही। तो ये सारी चीज़ें हैं ट्रेस। इसको अगर खरीदने के लिए अभी जो लेवल नज़र आ रहा है वो नौ रुपये सत्तर पैसे के अराउंड का है, पर रिस्क आप लेना चाहते हैं तो प्रॉफिट बुकिंग जब भी आए डिप में आप खरीद सकते हैं। टारगेट की बात कर लेते हैं इसमें, तो टारगेट अभी तो ट्रेस ये क्लोज वाला जो है सिक्सटीन रुपीज़ सिक्सटी फाइव पैसे का, उसके बाद ट्वेंटी रुपीज़ फिफ्टी पैसे के अराउंड का दिख रहा है। अगर प्रॉफिट बुकिंग नहीं आती है तो कंटिन्यू फॉलो अप करके ये चल सकता है। तो यही था अपडेट इसके ऊपर। Thanks for watching इस वीडियो, मिलते हैं आपको नेक्स्ट Company के साथ नेक्स्ट वीडियो में।